नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है। साइटिका, कोलेस्ट्रॉल, कब्ज, जोड़ों का दर्द, माइग्रेन, हार्ट ब्लॉकेज, कमर दर्द, कैंसर और भी बहुत सारी बीमारियों के लिए रामबाण है ये नुस्खा। दोस्तों, लहसुन यानी गार्लिक सिर्फ खाने के स्वाद को ही नहीं बढ़ाता, बल्कि शरीर के लिए एक महाऔषधि की तरह काम करता है। इसमें विटामिन, खनिज, लवण और फास्फोरस, आयरन व विटामिन ए, बी व सी भी पाए जाते हैं। लहसुन शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। भोजन में लहसुन का किसी भी तरह से इस्तेमाल शरीर के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होता है। और अगर मैं बात करूं दूध की, तो दूध हमारी सेहत के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होता है। इसे पीने से बहुत तरह की बीमारियां हमारे शरीर से दूर रहती हैं और हमारे शरीर की हड्डियां भी मजबूत होती हैं। लेकिन अगर हम दूध में लहसुन मिलाकर पीते हैं, यानी इन दोनों को ही मिला देते हैं, तो इसके फायदे और भी बहुत अधिक बढ़ जाते हैं। दोस्तों, आजकल लोगों के जीने का उपाय पहले की अपेक्षा बहुत अधिक बदल गया है, क्योंकि आजकल का जो खान पान है और हमारी जो दिनचर्या है उसके कारण हमारे शरीर में बहुत सारी व्याधियां आ जाती हैं, यानी कि बहुत सारी बीमारियां हमारे शरीर को घेर लेती हैं। तो ऐसे में ये दूध और लहसुन हमारे लिए एक रामबाण औषधि की तरह काम करते हैं और हमारे शरीर को इन बहुत सारी बीमारियों से बचाते हैं। आजकल ज्यादातर लोगों में घुटनों के दर्द, साइटिका की समस्या रहती है। कभी-कभी तो ये दर्द इतना बढ़ जाता है कि चलने फिरने में भी दिक्कत आती है। कभी-कभी तो इस दर्द के कारण घुटनों में सूजन की समस्या भी हो जाती है। दोस्तों, आज का जो मैं नुस्खा आपको बताऊंगा वो इसके लिए एक रामबाण की तरह है। इससे ना सिर्फ घुटनों का दर्द बल्कि कोलेस्ट्रॉल, कब्ज, कमर का दर्द, कैंसर, अपच, मुहासे, हार्ट ब्लॉकेज, माइग्रेन, मोटापा और भी बहुत तरह की बीमारियां, यानी कि हमारे शरीर की 120 से ज्यादा बीमारियों के लिए रामबाण है ये नुस्खा। उनके लिए एक यमदूत की तरह काम करता है। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं लहसुन वाला दूध बनाने की विधि और उसके बाद जानेंगे हम इस दूध को पीने के फायदे, क्योंकि अगर हम इस दूध के फायदे तभी उठा सकते हैं यदि हम इसको सही तरीके से बनाएं। तो सबसे पहले इसकी विधि सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है। तो आइए जानते हैं उसके बारे में। इसके लिए आपको एक गिलास दूध में थोड़ा सा पानी और लहसुन को पीसकर डाल देना है और रात को खाने के बाद सोने से पहले इस दूध को पीना है। दोस्तों, बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि इस दूध को पीने के बाद भी वो कुछ और खा लेते हैं, तो उससे इस दूध का फायदा नहीं मिलता और फिर वो बोलते हैं कि इस दूध का कोई भी रिजल्ट नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि जब भी आप इस दूध को पिए रात को सोते समय, तो इसके बाद आपको कुछ और खाना पीना बिल्कुल नहीं है। आइए अब जानते हैं इसको पीने के चमत्कारी फायदों के बारे में। साइटिका का दर्द, 4 लहसुन की कलियां और 200 एम एल दूध। सबसे पहले लहसुन को काटकर दूध में डाल दें। दूध को कुछ मिनटों तक उबालें। उबालने के बाद इसे मीठा करने के लिए शहद का प्रयोग करें। इस दूध का रोजाना सेवन करने से आपको पूरी जिंदगी में कभी भी इस दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा। कोलेस्ट्रॉल, दूध और लहसुन का मिश्रण आपकी हृदय की धमनियों की रुकावट यानी उसमें जमा हुए कोलेस्ट्रॉल को खत्म करने में मदद करता है और हाई कोलेस्ट्रॉल की समस्या से आपको बचाता है। कब्ज, आयुर्वेद के अनुसार यह प्राकृतिक पेय यानी दूध और लहसुन का मिश्रण आंतों को सक्रिय कर कब्ज की समस्या को दूर करता है और हमारे गुदा मार्ग को भी नरम बनाता है। और यह तो आप भली भांति जानते हैं कि ये कब्ज ही बहत्तर से अधिक रोगों को हमारे शरीर में जन्म देती है। अपच, दूध और लहसुन का यह मिश्रण पाचक रसों के निर्माण में अहम भूमिका निभाता है, जिससे एसिडिटी और अपच जैसी समस्याओं से हमें छुटकारा मिलता है। जोड़ों का दर्द, इस दूध में शोथ रोधी तत्व होते हैं, जिसके कारण यह जोड़ों के दर्द में विशेष रूप से फायदेमंद होता है। अगर आपको घुटनों के दर्द की समस्या रहती है तो इसके लिए नियमित रूप से एक गिलास दूध में तीन से चार लहसुन की कलियां डालकर उबाल कर पिएं। इसे पीने से आपको बहुत जल्द राहत मिलेगी। माइग्रेन, माइग्रेन के मरीजों के लिए दूध और लहसुन का यह मिश्रण एक रामबाण औषधि की तरह काम करता है। यह सामान्य सिर दर्द से भी निजात दिलाता है। मुहासे, मुहासों की समस्या होने पर लहसुन वाला दूध पीना बहुत अधिक फायदेमंद है। हर रोज एक गिलास लहसुन वाला दूध पीने से मुहासे पूरी तरह से ठीक हो जाते हैं। हार्ट ब्लॉकेज, दूध और लहसुन का यह मिश्रण हमारी हार्ट की सभी तरह की ब्लॉकेज को खोल देता है। जिन लोगों को हार्ट से जुड़ी कोई भी समस्या है उनको तो इस दूध का सेवन अवश्य ही करना चाहिए। कैंसर, भविष्य में कैंसर ना हो उसके लिए दूध और लहसुन का यह मिश्रण बहुत अधिक फायदेमंद है। यह सामान्य त्वचा विकार को भी तुरंत ठीक कर देता है। दोस्तों अगर आपको ये बीमारियां हैं या किसी भी तरह की आप बीमारी से पीड़ित हैं तब तो आपको इस दूध का सेवन करना ही करना चाहिए। और अगर आप बिल्कुल स्वस्थ हैं तब भी आपको इस दूध का सेवन करना चाहिए, क्योंकि अगर तब आप इस दूध का सेवन करते हैं तो आपको पूरी जिंदगी कभी भी किसी भी बीमारी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। जो मेरे भाई इस तरह की किसी भी समस्या से परेशान हैं उनको इस वीडियो को टैग जरूर कीजिए ताकि वो इस वीडियो को देखकर अपने लिए फायदा उठा सकें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।